नमस्कार साथियों, आज की ये क्लास उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट एग्जाम की किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। और देखिए, मेरा ऐसा भरोसा भी है कि आप लोगों ने उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान को, यूपी स्पेशल को कई बुक्स से पढ़ा होगा, लेकिन आज हम लोग विस्तार से कुछ नहीं पढ़ने वाले हैं। आज हम लोग ऐसे कुछ क्वेश्चंस लेने वाले हैं जो आपके पुराने क्वेश्चंस पेपर में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं और आने वाली परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। और इसमें आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चंस ही आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और इसमें आप लोग ये क्वेश्चंस आपकी यूपी पीसीएस के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, और भी यूपी दरोगा होता है, एसआई होता है, टीईटी होता रहता है, आरओ का होता रहता है, समीक्षा अधिकारी का होता रहता है। इस तरह के उत्तर प्रदेश में तमाम एग्जाम होते हैं, तो सभी एग्जाम्स के लिए एक क्लास महत्वपूर्ण रहेगी। तो आप लोग एक एक करके देखिएगा। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, आप सभी जानते हैं, जानते हैं या नहीं जानते हैं? तो सबसे पहले आपके सामने पहला क्वेश्चन दिया गया है, और अगर आप लोगों को क्वेश्चंस का आंसर आता है तो आप लोग नीचे लिख भी सकते हैं। आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? अकबर, शाहजहां, औरंगजेब, दारा शिकोह। तो आप सभी जानते हैं कि औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। किसके? शाहजहां के द्वारा करवाया गया था, ना कि औरंगजेब के द्वारा। ठीक है, आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। मथुरा कला विद्यालय काल के दौरान अपने शीर्ष पर था मौर्य, कुषाण, मुगल सल्तनत। तो वो ये याद याद रहना चाहिए, कुषाण काल के समय ये शीर्ष पर था। निम्नलिखित में से पूर्वांचल एक्सप्रेसवे मार्ग निम्नलिखित में किस नगर नगर से आप नहीं गुजरेगा? फैजाबाद, बस्ती, आजमगढ़, मऊ। ए पूर्वांचल एक्सप्रेसवे लखनऊ, सुल्तानपुर, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, बाराबंकी, बाराबंकी, मऊ, अमेठी, गाजीपुर से होकर गुजरेगा। कहाँ से? गाजीपुर से होकर गुजरेगा। लेकिन इसमें पूछ रहा है कहाँ से नहीं गुजरेगा, तो याद रखिए ये बस्ती से नहीं गुजरेगा, बाकी सबसे गुजरेगा। एका आंदोलन का प्रारंभ किया गया था ये महाराष्ट्र के किसानों द्वारा, बंगाल के किसानों द्वारा, पंजाब के किसानों द्वारा, उत्तर प्रदेश के हरदोई, बाराबंकी और अन्य स्थानों के किसानों द्वारा। तो याद रखिए डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें। वाराणसी के विश्वनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? रानी अहिल्याबाई, हरिश्चंद्र और मनो रानूजी सिंधिया, मोरोपंत पिंगल। तो ये क्वेश्चंस मुझे लगता है पूछा जा सकता है रानी अहिल्याबाई को लेकर। ठीक है, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा।
क्वेश्चन है हमारे सामने छठवां, उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे मदन मोहन वर्मा, पुरुषोत्तम दास टंडन, आत्माराम गोविंद खैर, नफीकुल हसन। तो पुरुषोत्तम दास टंडन, ये आपका छठवें में बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? छठवां ऑप्शन में बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सातवां है, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? घाघरा, गंडक, राप्ती, सरयू। तो आप सभी जानते हैं कि राप्ती नदी के किनारे है। सी ऑप्शन ठीक है। उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र क्या है? बरेली, मुरादाबाद, सहारनपुर, मिर्जापुर। तो याद रखिए इसमें आपका बरेली होगा, आठ में ए ऑप्शन। रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग सूती मिल, हथकरघा, चमड़ा, सीमेंट। तो इसमें याद रखिएगा हथकरघा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त भ्रष्टाचार विरोधी प्राधिकरण का पद में सृजित किया गया था 1950, 65, 75 या 77। तो याद रखिए ये 1975 में। 10 में आप लोग सी लगाएंगे, 10 में क्या लगाओगे? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सरोजिनी नायडू, विजया लक्ष्मी पंडित, कमला नेहरू, सुचेता कृपलानी। तो ये आप सभी को मालूम होगा कि सुचेता कृपलानी है। सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था, कानपुर में, लखनऊ में, झांसी में, उन्नाव में। तो ये आप देखें झांसी में हुआ था। कहाँ हुआ था? झांसी में हुआ था। महर्षि वाल्मीकि का आश्रम ब्रह्मावर्त में स्थित था, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश के में है। ये बिठूर, सीतापुर, वाराणसी, इलाहाबाद। तो याद रखिए इसमें आपका बिठूर में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, फर्रुखाबाद में गंगा नदी के किनारे मुगल काल मुगल घाट का निर्माण बादशाह ने करवाया था, अकबर, औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर। तो चौदह में आप देखेंगे, चौदह में आपका बी ऑप्शन होगा, औरंगजेब ने। निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है? कैन, बेतवा, चंबल, कल्याणी। तो पंद्रह में आप लोग क्या लगाओगे? डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, कल्याणी नहीं है, बाकी आपकी सब आपको देखने को मिलेगी। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सोलह, मृदा, क्या ये आप देखेंगे मृदा जिसमें मुख्य रूप से पोटास की कमी होता है उत्तर प्रदेश के जिले में पाई जाती है। जौनपुर, बहराइच, बलरामपुर, गोंडा। तो ये जौनपुर में, कहाँ? जौनपुर में। उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला बुंदेलखंड क्षेत्र का हिस्सा है? चंदौसी, औरैया, महोबा, एटा। तो ये आप देखें महोबा। उत्तर प्रदेश को महिलाओं से संबंधित पहली पत्रिका अठारह सौ सैंतालीस में प्रकाशित प्रकाशित करने का श्रेय जाता है, जिसके संपादक भारतेंदु हरिश्चंद्र थे। बालबोधिनी, सरस्वती, सितार, सितारे हिंद और उदंत मार्तंड। तो ये आप देखेंगे आपका बाल बोधनी होगा, ए ऑप्शन अठारह में बिल्कुल सही है। उन्नीस है प्रसिद्ध सितार वादक नवाब इनायत खान उत्तर प्रदेश से संबंधित थे, एटा से, एट, इटावा से, औरंगाबाद से, फिरोजाबाद से। तो याद रखिए ये थे औरैया से। कहाँ से? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बुंदेलखंड का लोकप्रिय लोकगीत कौन सा है? बिरहा, आला, रसिया और लंगुरिया। ये आप सभी जानते हैं कि इसमें आपका आला होगा। आला उदल के बारे में सुने हैं, बीस का बी होगा। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का कितना है? ये इक्कीसवां क्वेश्चन है आपका। तेरह दशमलव पाँच परसेंट, नौ दशमलव चार परसेंट, आठ दशमलव चार परसेंट, सात दशमलव तीन परसेंट। तो याद रखिए इसमें डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, सात दशमलव तीन परसेंट। छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान मथुरा के आसपास के क्षेत्र को कहा जाता है पंचाल, अंग, सूरसेन और मत्स्य। तो याद रखिए आपका सूरसेन कहा जाता था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। फैजाबाद के प्रमुख संगीतकार थे जिन्होंने शास्त्रीय संगीत में ठप्पा शैली का विकास किया था। मुस्तई, मुस्तरी बाई, खुशी महाराज, महन, मेहंदी खान और ठाकुर प्रसाद। तो याद रखिए इसमें आपका मुस्तरी बाई होगी। तेईस में आपका ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौबीस। गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध की माँ देवदह शासक के राज्य के शासक परिवार से थी, जो अब उत्तर प्रदेश के किस जिले में पड़ता है? ये आप देखेंगे देवरिया, गोरखपुर, बस्ती, गोंडा। तो चौबीस में आप देखेंगे कि देवरिया में ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। भेड़कुंड जहां अर्जुन ने द्रौपदी से शादी करने के लिए मछली को निशाना बनाया था, उत्तर प्रदेश में है। इटावा, फिरोजा, फर्रुखाबाद, बाराबंकी। तो याद रखिए आपका फर्रुखाबाद में है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। पहली जनवरी उन्नीस सौ अठारह सौ पैंतालीस को उत्तर प्रदेश ने नामक उत्तर प्रदेश ने नामक पहला हिंदी समाचार पत्र निकाला, जिसका जिसे गोविंद रघुनाथ ने संपादित किया था। सरस्वती, बनारस अखबार, हंस, जागरण। ये छब्बीस में आप लोग क्या लगाओगे? छब्बीस में आप लोगों को याद रखना है कि आपका बी ऑप्शन बनारस अखबार होगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, आगरा और अवध के संयुक्त प्रांत, जिन्हें अब उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है, ने वर्ष 1921 में अपनी राजधानी को लखनऊ से स्थानांतरित किया था। आगरा, देहरादून, इलाहाबाद, कानपुर। ये सत्ताईस में आप लोग इलाहाबाद लगाएंगे, इलाहाबाद किया था। एक जिला एक उत्पाद योजना के अंतर्गत हस्तनिर्मित कागज के उत्पादन के लिए उत्तर प्रदेश के जिले को चुना गया। अमेठी, जालौन, देवरिया, कुशीनगर। अठारह में क्या लगाओगे? देवरिया। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे हाईवे की लंबाई कितनी है? 300 किलोमीटर, 250 किलोमीटर, 350 किलोमीटर, 400 किलोमीटर। तो याद रखिए आपकी उनतीस में आप लोग 300 किलोमीटर, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है आपका। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तीस, प्रथम दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा केंद्र स्थित है आगरा में, वाराणसी में, कानपुर में, गोरखपुर में। ये तीस में आप लोग क्या लगाओगे? तो याद रखिए बनारस में, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार पाए जाते हैं विंध्य क्षेत्र में, सिंगरौली क्षेत्र में, बुंदेलखंड क्षेत्र में, उपयुक्त सभी। तो याद रखिए इकतीस में आपका बी सिंगरौली में पाए जाते हैं, इकतीस में सी। उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है भारत का राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल, प्रधानमंत्री। तो बत्तीस में आप लोग ए ऑप्शन लगाइएगा, भारत का राष्ट्रपति करता है। ठीक है, मुख्य न्यायाधीश की बात हो रही है। ठीक है, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित जिलों में से किसने एक सौ बारह की बुजुर्ग महिला को ग्राम प्रधान चुना था? ये मऊ, गाजीपुर, आजमगढ़, जौनपुर। तो ये आप देखेंगे तैंतीस में आपका सी ऑप्शन आजमगढ़।
भारत के किस देश, किस प्रदेश को बौद्ध धर्म का पहला पालना पलना कहा जाता है? उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। तो ये आप देखिएगा चौंतीस में आप लोग क्या लगाओगे? चौंतीस में आपका होगा ए ऑप्शन, उत्तर प्रदेश को। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला खनिज संचित भंडार की दृष्टि से समृद्ध समृद्ध है? मिर्जापुर, सोनभद्र, बांदा, ललितपुर। तो ये आप देखिए पैंतीस में आपका ए ऑप्शन होगा मिर्जापुर। क्या? मिर्जापुर। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छत्तीस, चमड़े की वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध जिले हैं सोनभद्र, इलाहाबाद, जौनपुर, रामनगर, मुरादाबाद, लखनऊ, आगरा, कानपुर। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? इसमें आप लोग लगाओगे देखिए आगरा और कानपुर, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? मोहम्मद शाह, हुसैन शाह, मुबारक शाह, इब्राहिम शाह। तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे, हुसैन शाह, सैंतीस में बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तीस, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। तो आप सभी जानते हैं कि इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय है। नैमिषारण्य तीर्थ स्थल किस जनपद में है? उज्जैन, मथुरा, सीतापुर, जबलपुर। तो उनतालीस में आप लोग का लगाओगे सीतापुर में, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश मध्य Railway का क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? गोरखपुर, लखनऊ, वाराणसी, इलाहाबाद। तो याद रखिए चालीस में आप लोग क्या लगाओगे? चालीस में आप लोग लगाओगे डी ऑप्शन, इलाहाबाद। उत्तर प्रदेश में नकटिया मेला कहाँ पर आयोजित होता है? ये लखनऊ, बनारसी, इलाहाबाद, सहारनपुर। तो इकतालीस में आप लोग क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, बनारसी। ठीक है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय है रामपुर में, आगरा में, या फिर आप देखिए कि आपका कहाँ? लखनऊ, कानपुर। ये बयालीस में क्या लगाओगे? देखिए बयालीस में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, रामपुर में, बयालीस में ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने क्या है? तैंतालीस, भारत कला भवन कहाँ स्थित है? लखनऊ, बनारस, इलाहाबाद, आगरा। तो ये आपका देखने को मिलेगा बनारस में। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है? बिहार, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। तो चवालीस में आपका डी ऑप्शन उत्तर प्रदेश होगा। उत्तर प्रदेश का मलिहाबाद प्रसिद्ध है पीला खरबूजा के लिए, मलिहाबादी बिरयानी के लिए, सूती चिकन के लिए, दशहरी आम के लिए। तो ये तो आप सभी जानते हैं कि दशहरी आम के लिए प्रसिद्ध है। पैंतालीस में आपका डी ऑप्शन होगा, क्या होगा? D option. छियालीस, पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी 2019 में किस शहर में आयोजित हुआ था? वाराणसी में, बड़ोदरा में, जयपुर में, पुणे में। तो ये आपका बनारस में हुआ था। ठीक है, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित में नदियों में से कौन सी पर्यावरण प्रदूषण के कारण जैविक आपदा घोषित की गई? यमुना, गोमती, सही, तमसा। तो ये इसमें आप लोगों को याद रखना चाहिए यमुना नदी। क्या? यमुना नदी। सैंतालीस में आपका ए ऑप्शन। वाराणसी को निम्नलिखित में से किसने अपनी द्वितीय राजधानी बनाया था? अजातशत्रु, कालाशोक, महापद्मनंद, शिशुनाग। तो ये आप देखेंगे किसने? कालाशोक ने।
ए बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ का जन्म राज्य के किस जिले में हुआ था? वाराणसी, इलाहाबाद या फिर कानपुर, गोरखपुर। तो इसमें आप देखेंगे कि आपका बनारस में हुआ था। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है पचास, भारत के किस प्रदेश को बौद्ध धर्म का पाल, पालना कहा जाता है? उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। तो ये तो आप लोगों को बता चुका हूं, उत्तर प्रदेश होगा। टोपरा, सहारनपुर तथा मेरठ के अशोक स्तंभ लेखों को दिल्ली कौन लाया? अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह, मोहम्मद गौरी, सिकंदर लोदी। तो ये आप सभी को मालूम होना चाहिए, अलाउद्दीन खिलजी ने। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। फिर आप देखेंगे कि बावन एक मोहम्मद गजनबी ने कन्नौज पर कब आक्रमण किया? दस सौ सोलह से सत्रह, दस सौ अठारह से उन्नीस, दस सौ उन्नीस से बीस, दस सौ बीस से इक्कीस। तो ये आप देखेंगे कि आपका बावन में क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, दस सौ अठारह से उन्नीस में, बावन में बी। प्रदेश के मेरठ नगर में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब प्रारंभ हुआ था? दस अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन, सत्रह जून उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस सौ नहीं अठारह सौ, दस मई अठारह सौ सत्तावन, अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन। तो तिरपन में आपका सी होगा, दस मई अठारह सौ सत्तावन का दिन था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। गोरखपुर उत्तर प्रदेश के समीप स्थित चोरा चोरी चोरा हत्याकांड कब हुआ था? चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस, दस अप्रैल उन्नीस सौ बाईस, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ इक्कीस, इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ बाईस। बड़ा फ्लो फ्लो में तो ये चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस की घटना है। असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था गांधी जी ने। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्म स्थली पूछ रहा है। देखिए इस बार ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया हो, कई बार आप लोगों ने देखा होगा गलती कर बैठते हैं। क्या गलती कर बैठते हैं? तो आगरा, झांसी, बनारसी, वृंदावन। तो बनारस की थी, इनका जन्म बनारस में हुआ था। झांसी में इनकी शादी होती है और ग्वालियर में इनकी समाधि देखने को मिलेगा आपको फूलबाग के पास। ग्वालियर में ये शहीद हो गई थी। ठीक है, चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए थे? कानपुर, लखनऊ, इलाहाबाद, सहारनपुर। बताइए इसमें तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि ये इलाहाबाद में हुए थे। बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए सर्वाधिक उपयुक्त फसल चक्र है ज्वार, अरहर, मक्का, आलू, धान, मसूर, धान, मटर, मुंडा। ये संतावन में आप लोग देखेंगे कि आपका ज्वार अरहर होगा। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से किस जिले को अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करती? बलरामपुर, बस्ती, पीलीभीत और श्रावस्ती। तो आप देखेंगे कि अंठावन में क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, बस्ती। वर्षा के वितरण के आधार पर उत्तर प्रदेश को कितने जलवायु विभागों में विभाजित किया गया है? तीन, दो, चार, पाँच। तो उनसठ में आप लोग दिखाओगे, उनसठ में आपका बी ऑप्शन दो। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? ललितपुर, झांसी, बांदा, मथुरा। तो इसमें साठ में आप लोग डी ऑप्शन मथुरा होगा, कम होती है। ठीक है, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार राज्य में दस लाख की नगरों की संख्या कितनी है?
ये आप देखेंगे पाँच सात दस ग्यारह, तो सात है इसमें, क्या है इकसठ में भी है। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग अड़तालीस परसेंट, पचास परसेंट, पैंतालीस परसेंट, इक्यावन परसेंट। तो ये सभी जानते हैं कि अड़तालीस परसेंट है, पुरुषों से कम है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरसठ, उत्तर प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या कब सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? इला-, इलाहाबाद, सहारनपुर, महोबा, देवरिया। तो तिरसठ में आपका सी होगा, महोबा है। उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगर किस नदी के किनारे है? गंगा, यमुना, सरयू, गोमती। तो इसमें आप लोग याद रखिए कि सरयू नदी के किनारे है। पैंसठ क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदी गंगा किस नदियों से मिलती है? देववाहिनी, भागीरथी, अलकनंदा, भागीरथी, भागीरथी मंदाकिनी, भागीरथी गंगोत्री। तो पैंसठ में आपका बी ऑप्शन होगा, अलकनंदा, भागीरथी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासठ, फूलहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिलेगी। साठ आपका छियासठ में आपका डी ऑप्शन है, छियासठ में डी। उत्तर प्रदेश में बहने वाली गोमती नदी किस स्थान पर गंगा नदी से मिलती है? गाजीपुर, गाजीपुर, प्रयाग, कन्नौज, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सड़सठ में आप देखेंगे गाजीपुर में। अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण प्रकाशित होती है मथुरा से, ऋषिकेश से, गोरखपुर से, बनारस से। तो ये आप देखेंगे आपका सी गोरखपुर से होती है। अड़सठ में आपका सी। आप देखेंगे उनहत्तर, विद्या वाहिनी परियोजना निम्नलिखित में से किस पर बल देती है? कंप्यूटर शिक्षा पर, मूल्य शिक्षा पर, पर्यावरणीय शिक्षा पर, कौशल विकास पर। तो ये उनहत्तर आप देखेंगे ए ऑप्शन कंप्यूटर शिक्षा पर। उर्दू को राजकीय राज्य की दूसरी भाषा के रूप में स्वीकार किया गया था उन्नीस सौ उन्यासी में, उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो सत्तर में आप देखेंगे सी ऑप्शन उन्नीस सौ नवासी में, सत्तर में सी होगा। उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान शुरू किया था उन्नीस सौ निन्यानवे सन दो हज़ार में, दो हज़ार एक में, दो हज़ार दो में। तो ये कब किया गया था? इकहत्तर में। याद रखिए आप लोग कि इकहत्तर में आपका क्या होगा? सी ऑप्शन दो हज़ार एक में, ठीक है। अठारह सौ बयासी की हंटर कमीशन रिपोर्ट में किसके विकास पर जोर दी गई थी? बालिकाओं की शिक्षा पर, उच्च शिक्षा पर, प्राथमिक शिक्षा पर, तकनीकी शिक्षा पर। तो ये आप देखें प्राथमिक शिक्षा पर, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है आपका। अगला क्वेश्चन है, कन्हैया लाल मनीला मनिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान स्थित है आगरा में, बरेली में, गोरखपुर में, ये आप देखेंगे, या फिर आपका मेरठ में। तो तिहत्तर में आपका होगा ए, आगरा में। प्रदेश का उच्च शिक्षा निदेशालय कहाँ स्थित है? लखनऊ, इलाहाबाद, कानपुर, बनारसी। तो ये आपको देखने को मिलेगा इलाहाबाद में। कहाँ? इलाहाबाद में। ये उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या क्या है? पाँच नौ छः सात। तो ये आप देखिएगा, ये आपकी सी ऑप्शन छः। उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज कौन से हैं? तांबा, ग्रेफाइट, लाइम स्टोन और डोलोमाइट, रॉक फॉस्फेट, डोलोमाइट, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए छिहत्तर में आपका क्या होगा? छिहत्तर में होगा आपका बी, लाइम स्टोन और डोलोमाइट, ठीक है, छिहत्तर में बी।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सतहत्तर, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? ललितपुर, मिर्जापुर, हमीरपुर, बांदा। तो सतहत्तर में आप देखेंगे ललितपुर है आपका, ए ऑप्शन सही है। उत्तर प्रदेश में किस प्रकार का लोहा पाया जाता है? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, इन ए बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो अठहत्तर में आप देखेंगे सी ऑप्शन दोनों, ठीक है, अठहत्तर में सी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उन्यासी, पायराइट्स उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्राप्त होता है? मिर्जापुर, हमीरपुर, बांदा, झांसी। तो इसमें आप देखेंगे मिर्जापुर होगा। उत्तर प्रदेश में भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ पचपन। तो आपका याद रखिए इसमें अस्सी में डी, उन्नीस सौ पचपन में। कब? उन्नीस सौ पचपन में, अस्सी में डी होगा आपका। राजीव गांधी पेट्रोलियम प्रौद्योगिकी संस्थान स्थित है कहाँ है? अमेठी में, जायस में, या फिर आप देखेंगे कि आपका कहाँ, या कानपुर, कहाँ, जगदीशपुर में, रायबरेली में। तो इक्यासी में आप लोग क्या लगाओगे? इक्यासी में भी जायस में होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बयासी, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चिकन पर गोले गोटे का काम व जरी के लिए प्रसिद्ध है? आगरा, लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद। तो बयासी में आपका लखनऊ है, ठीक है। निम्नलिखित में किसे हेतु फरीदाबाद जाना जाता है? कालीन उद्योग के लिए, छपाई फार्मा उद्योग के लिए, इत्र निर्माण उद्योग के लिए, कांच उद्योग के लिए। तो ये आप देखेंगे छपाई कर फार्मा उद्योग के लिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? सहारनपुर, नोएडा, मेरठ, गाजियाबाद में। तो चौरासी में आप देखेंगे ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, सहारनपुर में। दादरी, चौनार, चुर्क, ढल्ला सभी में कारखाने हैं जो उत्पादित करते हैं सीमेंट, चीनी, कागज, उर्वरक। तो ये पचासी में आप देखेंगे ए ऑप्शन सही है, सीमेंट होगा आपका। अगला क्वेश्चन है छियासी, उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग की स्थापना की हुई थी उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ साठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ सत्तर में। तो ये आप देखेंगे छियासी में आपका क्या होगा? छियासी में होगा बी ऑप्शन, उन्नीस सौ साठ में, छियासी में आपका बी। सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है आपको। सूची एक सूची दो, चुर्क, ताला, फिरोजाबाद, खेल, खेल सामान, अलीगढ़ और सही कूट चुने इसमें से सीमेंट, मेरठ। बताइए इसमें से सही कूट क्या होगा? और ये आपको नीचे ऑप्शन दिया गया है, क्या दिया गया है? ऑप्शन दिया गया है किसमें? सत्तासी की बात हो रही है। तो इसमें आप देखेंगे सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। क्या सी ऑप्शन सही होगा? क्या होगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इसमें आप लोग बता दूं, इसमें देखिए ए चुर्क, ए आप देखेंगे सीमेंट के लिए, फिरोजाबाद आपका चूड़ियों के लिए, अलीगढ़ आपका ताला के लिए, मेरठ आपका सीमेंट के लिए, माफ करिए खेल सामान के लिए होगा। फिर से एक बार देख लीजिए, चुर्क ये आप देखेंगे सीमेंट के लिए, फिरोजाबाद ये आपका चूड़ियों के लिए, अलीगढ़ ताला के लिए और मेरठ आपका खेल सामान के लिए। इस तरह से आप लोग इसमें क्या लगाएंगे? सी ऑप्शन। क्या? सी ऑप्शन, सतासी में सी। क्वेश्चन है अठासी, निम्न में से किस किसके उत्पादन का केंद्र मेरठ है? जूते चप्पल, खेल के सामान, मिट्टी के बर्तन।
और रबर उत्पाद के लिए। तो अट्ठासी में आपका बी ऑप्शन खेल सामान के लिए। 1903 में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल स्थापित हुई थी प्रतापगढ़ में, प्रतापपुर में या मवाना में या बलरामपुर में, कहाँ हुई थी बताइए कुछ। तो आप देखेंगे कहाँ, नवासी, नवासी में आप लोग देखेंगे बी ऑप्शन प्रतापपुर में। कहाँ? प्रतापपुर में, ठीक है। तो ये भी याद रखिए। हिंडाल्को स्थापित है मोदीनगर में, रॉबर्टगंज में, रेणुकूट में, नोएडा में। तो नब्बे में आप लोग क्या लगाओगे? सी ऑप्शन रेणुकूट में, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। इक्यानवे उत्तर प्रदेश में मिट्टी के खिलौनों का उद्योग केंद्र है मेरठ, कानपुर, आगरा, बरेली। तो इसमें आप लोग लगाएंगे सी ऑप्शन आगरा में। क्या? C option. विख्यात भारत माता मंदिर स्थित है लखनऊ, बनारसी, इलाहाबाद, मेरठ। तो याद रखिए बनारस में देखने को मिलेगा। तिरानवे क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? वृंदावन मंदिर मथुरा, ये आप देखेंगे जेके मंदिर लखनऊ, विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, देवीपाटन मंदिर तुलसी, तुलसीपुर। ये आप देखेंगे तिरानवे में आपका क्या होगा? बी ऑप्शन, जेके मंदिर लखनऊ में नहीं है, विश्वनाथ मंदिर आपका बनारस में, दिल्ली देवीपाटन मंदिर तुलसीपुर में है, और आप देखेंगे कि आपका वृंदावन मंदिर मथुरा में। सम्मिलित नहीं है पूछा था, तो तीन तो सही है आपका, बी ऑप्शन तिरानवे में आपका बिल्कुल गलत होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश में बौद्ध परि-, परिपथ का भाग नहीं है? कपिल वस्तु, कुशीनगर, संकिसा और सारनाथ। तो चौरानवे में आप देखेंगे सी ऑप्शन होगा संकिसा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। उत्तर प्रदेश में जैन बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है देवी पाटन, कौशाम्बी, कुशीनगर, सारनाथ। तो ये पंचानवे में क्या लगाओगे आप लोग? तो पंचानवे में आपका बी ऑप्शन सही होगा, कौशाम्बी है, बिल्कुल सही है, कौशाम्बी है, इसमें पंचानवे में बी होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर है अयोध्या, वाराणसी, इलाहाबाद, कन्नौज। तो इसमें छियानवे में आपका वाराणसी होगा, बी ऑप्शन सही है। संतानवे उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में, अठहत्तर में, चौरासी में, नब्बे में। तो संतानवे में आपका ए ऑप्शन सही है, चौहत्तर में हुई थी, उन्नीस सौ चौहत्तर में। उत्तर प्रदेश में किस सीमांत किसान किन्हें कहा जाता है? एक एकड़ से कम भूमि वालों को, एक हेक्टेयर से कम भूमि वालों को, दो हेक्टेयर से कम भूमि वालों को, two point four, two point five hectare से कम भूमि वालों को। तो अंठानवे में आपका होगा क्या? बी ऑप्शन, एक हेक्टेयर से कम भूमि वालों को, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने निन्यानवे, भारत में उत्तर, भारत में उत्तर प्रदेश जिसका उत्पादन में प्रथम स्थान है वे हैं। ये आप देखिए चावल गेहूं, गेहूं गन्ना, चावल गन्ना, गेहूं दलहन। तो निन्यानवे में आप लोग क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, गेहूं गन्ना में टॉप पर है उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से किस दलहन का, दलहन का फसल का क्षेत्र उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? तो सौ में आप लोग क्या लगाओगे? डी ऑप्शन होगा, मूंग, अरहर, मटर, चना, चना होगा इसमें, ठीक है। प्रदेश में वायु वायु मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र है। ये आप देखेंगे पश्चिमी क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र, दक्षिणी क्षेत्र, तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि पश्चिमी क्षेत्र है।
जलोढ़ मृदा में किस रसायन की प्रचुरता रहती है? पोटास एवं चूना, मैग, मैग्नीज एवं सल्फर, फास्फोरस, नाइट्रोजन, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो 102 में आप लोग लगाएंगे ए, पोटास और चूना। माता टीला परियोजना संबंधित है बेतवा, गोदावरी, कृष्णा, पेरियार, पेरियर। ये तो आप सभी को मालूम होगा कि बेतवा नदी से संबंधित है। किससे? बेतवा नदी से। राजघाट बांध एवं नहर परियोजना परियोजना उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार के बराबर बराबर सहयोग वाली संयुक्त परियोजना है जो बनाई गई यमुना पर, चंबल पर, बेतवा पर, केन पर। तो 104 में भी आप देखें बेतवा नदी है। रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है बेतवा नदी पर, केन नदी पर, रिहंद टोंस नदी पर। तो 105 में आप लोग याद रखिए बेतवा नदी पर है। किस पर? बेतवा नदी पर है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने साम छठ छठवा, उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधन है नहरें, नलकूप, तालाब, कुएं, अन्य साधन। इसके महत्वपूर्ण घटते क्रम में आपको लगाना है। तो आप देखेंगे 106 में क्या लगाओगे? 106 में आपका क्या रहेगा? नहरें, नलकूप, तालाब, कुएं, अन्य साधन। तो इसमें नलकूप सबसे ज़्यादा, फिर आप देखेंगे नहरें, फिर आपका तालाब कुएं हो गए, और क्या होगा, अन्न हो गया, और फिर तालाब कुएं। इस तरह से आपका बी ऑप्शन होगा, पहले नलकूप, फिर नहरें, फिर आप देखेंगे अन्य साधन, फिर तालाब कुएं का नंबर आ जाता है। ठीक है, 106 में आपका बी। क्वेश्चन है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश में सबसे सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? माता टीला, मेजा, रिहंद, रामगंगा। तो याद रखिए इसमें रामगंगा होगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या डी ऑप्शन बिल्कुल सही है? और फुलहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश। तो आप सभी को मालूम है कि उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश सरकार की सबसे लंबी नहर कौन सी है? ऊपरी गंगा नहर, आगरा नहर, निचली गंगा नहर, शारदा नहर। तो ये आपका 109 डी ऑप्शन सही है, शारदा नहर। कौन सी? शारदा नहर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने दस, एक सौ दस, गोविंद बल्लभ सागर परियोजना निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? मिर्जापुर, देवप्रयाग, झांसी, बेतवा, मिर्जापुर, पेपरी और बुलंदशहर, नरोरा। तो ये आप याद रखिएगा 110 में आप लोग सी ऑप्शन होगा, मिर्जापुर पिपरी, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 111 सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है। सूची एक सूची दो, इलाहाबाद, अमौसी, कानपुर, बाबतपुर और लखनऊ, बमरौली, वाराणसी, चकेरी। तो 111 में क्या लगाओगे आप लोग, बताइए कुछ। तो इसमें आप देखेंगे इलाहाबाद, बमरौली बिल्कुल सही है। फिर आप देखें कानपुर, चक्री, लखनऊ, अमौसी, वाराणसी और ये बाबतपुर। तो इसमें सी ऑप्शन सही रहेगा, 111 में सी। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया गया? इलाहाबाद हल्दिया के मध्य गंगा, इलाहाबाद एवं दिल्ली के मध्य गंगा यमुना, कोलकाता और गोबड़ी के मध्य ब्रह्मपुत्र, जबलपुर भरूच के मध्य नर्मदा। तो ये तो आप सभी को मालूम है कि इलाहाबाद और हल्दिया के मध्य गंगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। 113 यमुना यमुना एक्सप्रेसवे के किसके बीच है? ये Noida greater Noida, Agra greater Noida, Agra Lucknow, Agra Lucknow.
आगरा लखनऊ दो बार है, तो एक सौ इसमें आगरा ग्रेटर नोएडा होगा। 113 में आपका बी ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है एक सौ चौदह, एशिया के सबसे लंबे साइकिल हाईवे की इटावा से आगरा के मध्य लंबाई कितनी है? 107 किलोमीटर, 304 किलोमीटर, 304 किलोमीटर और सी कह रहा है आपसे कि ये 207 किलोमीटर और 80 किलोमीटर। तो 115 में क्या रहेगा? ए ऑप्शन, माफ करिए 114 में क्या रहेगा? सी ऑप्शन, 114 में सी ऑप्शन रहेगा आपका 207 किलोमीटर। उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो याद रखिए इसमें आपका 115 में A, N H seven. Transport Nagar से चारबाग तक पहले चरण के अंतर्गत लखनऊ मेट्रो का शुभारंभ किस तिथि को किया गया था? ये आप देखें 5 सितंबर 2010, 5 अक्टूबर, 5 नवंबर या 5 दिसंबर। तो 116 में आप देखेंगे, देखिएगा कि आपका 5 सितंबर 2017 की बात है। प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ अवस्थित है? गाजियाबाद में, गोंडा में, रायबरेली में, उन्नाव में। तो इसमें याद रखिएगा आपका उन्नाव होगा। 117 का डी। क्वेश्चन है 18, निम्न जनपदों में कौन सर्वाधिक वनाच्छादित है? लखीमपुर खीरी, सोनभद्र, पीलीभीत, चित्रकूट। तो इसमें याद रखिएगा आपका सोनभद्र होगा। उत्तर प्रदेश में बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है बलरामपुर में, इटावा में, महाराजगंज में, पीलीभीत में। क्या? पीलीभीत में। तो याद रखिएगा आपका क्या लगाओगे 119 में आपका, बताइए कुछ। 119 में आपका बी ऑप्शन होगा, इटावा बिल्कुल सही होगा। क्या? इटावा बिल्कुल सही होगा। चलिए 120 देख लीजिए, द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश में शुभारंभ हुआ है। तो ए उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ पचपन, सन दो हज़ार एक, दो हज़ार पाँच। तो ये तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि सी ऑप्शन 2001 की बात चल रही है। कब की बात चल रही है? 2001 की बात चल रही है। ये आपकी 2001 की बात चल रही है। कब की चल रही है? 2001 की बात चल रही है। तो ये भी आप लोग मालूम रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने 21, निम्नलिखित जनजातियों में किसने, किसकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? बनरावत, थारू, सहारिया, थोरिया। तो 121 की बात हो रही है। किसकी? 121 की बात हो रही है। तो इसमें आप लोग देखेंगे 121 में आपका बी ऑप्शन थारू, 121 में आपका बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार थारू लोग शोक पर्व के रूप में मनाते हैं? दशहरा, दीपावली, होली, नागपंचमी। तो इसमें याद रखिए आपकी दीपावली को मनाते हैं लोग। कर्मा लोक नृत्य है महोबा का, पूर्वांचल का, ब्रज का, सोनभद्र का। तो याद रखिए सोनभद्र का है। कहाँ का है? सोनभद्र का है। पर परहिया जनजाति निवास करती है सोनभद्र में, बहराइच में, पीलीभीत में, ललितपुर में। तो याद रखिए सोनभद्र में। 25 क्वेश्चन है, शाकाहारी सा माफ करिए शाकंभरी देवी मेले का आयोजन किया जाता है बनारस में, विंध्याचल में, मेरठ में, सहारनपुर, सहारनपुर में। तो ये आप देखिए कहाँ किया जाता है, ये आपका डी सहारनपुर में होगा। छब्बीस क्वेश्चन है, हिंदू हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सोलह कुल उत्सव उत्तर प्रदेश में किया आयोजित किया जाता है, मेरठ, अलीगढ़, लखनऊ, आगरा। तो एक किया जाता है आपका आगरा में। सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है आपको। ये सूची एक हो गई और सही नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनना है। उत्तर प्रदेश पर्यटन द्वारा आयोजित मेला त्योहार हो गए, आयोजक स्थल हो गए। क्या हो गए? आयोजक स्थल हो गए। यहाँ दिया गया देखिए, पशु मेला ये कहाँ लगता है, और ध्रुपद मेला कहाँ लगता है, गोविंद साहब मेला कहाँ लगता है, माघ का मेला कहाँ लगता है। एक सौ सत्ताईस बताइए। तो पशु मेला आप देखेंगे कहाँ, बटेश्वर में लगता है। ध्रुपद मेला कहाँ लगता है, ये ध्रुपद मेला आपका बनारस में लगता है। गोविंद साहब मेला कहाँ लगता है, ये अंबेडकर नगर में लगता है। माघ मेला इलाहाबाद में लगता है। तो इस तरह से ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें। सत्ताईस में क्या रहेगा, ए ऑप्शन। अट्ठाईस, सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है, सही उत्तर का चयन सूची के नीचे दिए गए कूट से करना है। सूची एक सूची दो मेले हो गए, आयोजन स्थल बटेश्वर, बाराबंकी, देवा, मेरठ, हरिदास जयंती, आगरा, नौचंदी, वृंदावन। तो ये आप लोगों को बताइएगा अट्ठाईस में क्या लगाओगे। तो बटेश्वर आपका ये आगरा में, देवा आपका बाराबंकी में, हरिदास जयंती ये वृंदावन में, नौचंदी ये मेरठ में। ठीक है, इस तरह से आपका डी ऑप्शन अट्ठाईस में बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने उनतीस, सैयद सालर मेला कहाँ आयोजित होता है? बहराइच में, फतेहपुर सीकरी में, बाराबंकी में, गोंडा में। तो ये आपका होता है कहाँ? बहराइच में। लोक नृत्य राहो राहुला का संबंध उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में? पूर्वी क्षेत्र में, पश्चिमी क्षेत्र में, मध्य क्षेत्र में और बुंदेलखंड क्षेत्र में। तो एक सौ तीस आपका बुंदेलखंड क्षेत्र होगा, एक सौ तीस में डी, क्या डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा सामने एक, एक, एक सौ इकतीस, चरकुला प्रमुख लोक थे बुंदेलखंड का, ब्रजभूमि का, अवध का, उपयुक्त में से नहीं। तो इकतीस में, एक सौ इकतीस में बी ब्रजभूमि का। ठीक है, ए ऑप्शन बिल्कुल, क्या बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा एक सौ इकतीस में। सूची एक सूची दो को आपको सही सम्मिलित करना है। सूची एक सूची दो, बिरहा, कज, कजरी, मल्हार, रसिया कहाँ का है ये सब? तो एक सौ बत्तीस में आप लोग देखेंगे कि बिरहा आपका भोजपुरी, कजरी अवधी, मल्हार आपका ब्रजी और रसिया कोरबी। तो इस तरह से डी ऑप्शन होगा बिल्कुल सही है इसमें। तो आप लोग, आपको परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है, कभी-कभी इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है। एक सौ बत्तीस में आपका डी रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है धुरीला, धुरिया लोक नृत्य है अवध का, बुंदेलखंड का, पूर्वांचल का, रोहिलखंड का। तो ये आप देखेंगे आपका बुंदेलखंड का। चित्रकला की मुगल शैली का आरंभ किया गया अकबर ने, हुमायूं ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने। तो ये हुमायूं ने, किसने? हुमायूं ने। अगला है उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य है धोबिया, राई, सायरा। ओ तो ये राई है, क्या है? राई है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छत्तीस। ए भारत भार भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय बना उन्नीस सौ अंठानवे में, सन 2001 में, 2003 में, 2004 में। तो ये आपका 2001 में बना था। उत्तर प्रदेश में राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कहाँ है? इलाहाबाद, बनारसी, जौनपुर, कन्नौज। तो ये आपका देखने को मिलेगा कन्नौज में। सूची एक सूची दो को चुनना है आपको। ये जनपद हो गया, मुख्यालय हो गए, जालौन, कानपुर देहात, संत रविदास नगर, कुशीनगर। तो 138 आप लोगों को चुनना है। जालौन तो इसका उरई आप लोग लगाएंगे। कानपुर, क्या कानपुर का आप लोग देखेंगे तो अकबरपुर लगाएंगे। संत रविदास नगर का भदोही लगाएंगे। कुशीनगर का पड़रौना लगाएंगे। इस तरह से ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका 138 में ए। उत्तर प्रदेश में उच्च शिक्षा उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? लखनऊ, इलाहाबाद, आगरा, मेरठ में। तो ये तो आप सभी को मालूम है कि ये आपका कहाँ है, ये इलाहाबाद में देखने को मिलेगा, जिसे आप लोग प्रयागराज के नाम से भी जानते हैं। गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय है ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद, रामाबाई नगर नोएडा में। तो इसमें आप लोग याद रखिएगा नोएडा में है। उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल बीजे रेड्डी, के एम मुंशी और आपके सरोजिनी नायडू, बीबी बीबी गिरी। तो 141 में क्या लगाओगे? सरोजिनी नायडू होगा आपका। क्या होगा? सरोजिनी नायडू। पंचायत चुनाव लड़ने हेतु एक व्यक्ति की आयु होनी चाहिए 18, 21, 25, 30। तो आपको बताना है, तो याद रखिए 21 साल होनी चाहिए। और आपको वोट डालने के लिए आपकी उम्र 18 साल होनी चाहिए। और दूसरी बात, अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए। लोकसभा का चुनाव लड़ना है तो आपकी कम से कम उम्र 25 साल होनी चाहिए। विधान परिषद का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र 30 साल होनी चाहिए। और राज्यसभा का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र 30 साल होनी चाहिए। और फिर आप लोग राष्ट्रपति के लिए बैठे हुए हैं तो 35 साल का इंतजार कर लीजिए उपराष्ट्रपति राज्यपाल बनने के लिए, इंतजार करना ही पड़ेगा आपको। और स्वतंत्रता के बाद उत्तर प्रदेश विधान परिषद के प्रथम सभापति कौन थे? रघुनाथ विनायक धोलेकर, चंदभाल, दरबारी लाल शर्मा, वीरेंद्र स्वरूप। तो इसमें आप लोग याद रखिएगा, क्या याद रखोगे, कुछ याद रखोगे या नहीं? 143 में क्या लगाओगे? चंदभाल। 143 में आपका बी। उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में नहीं है मछलियां, धनुष, तीर, मोर। तो 144 तो या मोर नहीं है, ठीक है। आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना आरंभ हुई थी, ये आप देखेंगे 18 जून 2004, 18 जून 2003, 18 जून 2002, 18 जून 2001। तो 145 में याद रखिए 18 जून 2001 होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। किसे हिंदी खड़ी बोली का जनक माना जाता है? तो आप देख अमीर खुसरो को, मलिक मोहम्मद जायसी को, कबीर को, अब्दुल रहीम खाने खाना को। तो अमीर अम, अमीर खुसरो को 146 में ए ऑप्शन होगा आपका।
एक सौ सैंतालीस क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि बुद्ध ने अपने जीवन में अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? श्रावस्ती में, वैशाली में, कुशीनगर में, सारनाथ में। तो याद रखिए कुशीनगर में बताई थी। किस कारागार में पंडित पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी दी गई थी? गोंडा, फैजाबाद, गोरखपुर, वाराणसी। तो ये आपको दी गई थी बनारस में। कहाँ? गोरखपुर में, ठीक है, ना कि बनारस में, मोदी साहब के क्षेत्र में नहीं, गोरखपुर में। एक सौ अड़तालीस में आपका सी। अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग, अग्रगामी भूमिका निभाई? ब्रजभाषा, अवधी, खड़ी बोली, भोजपुरी। तो ये आप देखेंगे आपका खड़ी बोली में। एक सौ उनचास में आपका सी होगा, एक सौ उनचास में सी। विदेश में झांसी किले पर अंग्रेजों का अधिकार कब हुआ? ये आप लोग बताइएगा। अधिकार कब हुआ? पच्चीस जून अठारह सौ अंठावन, दस मई अठारह सौ अंठावन, बारह अगस्त अठारह सौ अंठावन, पाँच अगस्त पाँच अप्रैल अठारह सौ अंठावन। तो एक सौ पचास में आप लोग याद रखिएगा पाँच अप्रैल अठारह सौ अंठावन में। अवध अंग्रेजों के अधिकार में कब आया था? सत्रह फरवरी अठारह सौ सत्तावन, छः सितंबर अठारह सौ सत्तावन, दस जुलाई अठारह सौ सत्तावन और अठारह दिसंबर अठारह सौ सत्तावन। तो ये आप लोगों को याद रखना होगा छः सितंबर दो अठारह सौ सत्तावन। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, किसमें? इक्यावन में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने एक सौ बावन, गोरखपुर उत्तर प्रदेश के समीप स्थित चौरी चौरा हत्याकांड कब हुआ था? इसे जरूर याद रखिएगा, देख रहे हैं रिपीट हो वो भी हो रहा है। पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस, दस अप्रैल उन्नीस सौ बाईस, पाँच फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस, सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ बाईस। तो ये तो आप सभी को मालूम होगा कि आपका पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस की बात है। उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ था? नौ जुलाई उन्नीस सौ पच्चीस में, नौ जुलाई उन्नीस सौ पच्चीस और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस, सोलह फरवरी उन्नीस सौ पच्चीस और पच्चीस अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस। तो ये आप लोग याद रखिएगा, तिरपन में आप लोग डी लगाएंगे, पच्चीस अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस की बात है। एक सौ तिरपन में डी। उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने नेता ने किया था? महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, चौधरी चरण सिंह। तो ये तो आप सभी को मालूम होगा, मुझे लगता है कि क्या चौवन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, एक सौ चौवन में आप लोग बी लगाएंगे। सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में तात्या टोपे ने किस जगह पर क्रांति का संचालन किया था? मथुरा, कालपी, कानपुर, लखनऊ। तो ये याद रखिएगा कालपी की बात हो रही है। बरेली में स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? बेगम हजरत महल ने, अजीमुल्ला खान ने, खान बहादुर खान ने, तात्या टोपे ने। तो याद रखिए इसमें आप लोग सी ऑप्शन खान बहादुर ने, खान ने, ठीक है। किशनपुर अभ्यारण्य प्रदेश के किस जिले में है? मेरठ जिले में, लखीमपुर खीरी में, रामपुर जिले में, झांसी जिले में। तो इसमें आप देखेंगे कि आपका लखीमपुर में है। बिरोजा व तारपीन का तेल बनाने के लिए किस चीज़ का प्रयोग होता है? शीशम की राल का, खैर की लाल का, राल का, चीड़ की राल का, साल की राल का। तो एक सौ अंठावन में आप देखेंगे सी ऑप्शन होगा, चीड़ की राल का। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनसठ, एक सौ उनसठ, कत्था किस वृक्ष से बनाया जाता है? खैर से, गोरुल से, बैंत से, तेंदू से। तो ये सभी जानते हैं कि खैर से। निम्नलिखित में किस फसल में उत्तर प्रदेश भारत में सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? सबसे बड़ा उत्पादक आलू, चावल और आपका है गन्ना, गेहूं। तो आप सभी जानते हैं कि बी ऑप्शन होगा इसमें, चावल में नहीं है, ठीक है। 160 में क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, 60 में 160 में बी होगा, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। 161, उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्नलिखित फसलों में किसकी अवधि न्यूनतम है? चना, मसूर, अरहर, मूंग की। तो ये याद रखिए मूंग की। निम्नलिखित में से कौन सा फसल चक्र पूर्व, पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? धान, मक्का, गेहूं, मक्का, आलू, गेहूं, मक्का, तोरिया, गेहूं, कपास, गेहूं, मूंग। तो ये आप देखिएगा, ये ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, धान, मक्का, गेहूं। एक सौ तिरसठ में आप लोग क्या लगाएंगे? भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है? बिहार, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। एक सौ तिरसठ में आप लोग डी लगाएंगे, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में कुल बोए क्षेत्र का कितना प्रतिशत आसिंचित है? उन्नीस, अट्ठाईस, तैंतीस, लगभग छब्बीस। तो इसमें आप लोग याद रखिएगा लगभग अट्ठाईस। उत्तर प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल क्या है? जौ, गन्ना, गेहूं, दलहन। एक सौ पच्चीस में गन्ना, बी ऑप्शन सही है। उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किन्हें कहा जाता है? एक एकड़ से कम भूमि वालों को, एक हेक्टेयर से कम भूमि वालों को, दो हेक्टेयर से कम भूमि वालों को और टू पॉइंट फाइव हेक्टेयर से कम भूमि वालों को। तो याद रखिए, ये आप लोग याद रखेंगे कब। एक सौ छियासठ में क्या रहेगा आपका? डी ऑप्शन, एक सौ छियासठ में डी। एक सौ सड़सठ में भारत में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक है? बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। तो ये डी ऑप्शन होगा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने एक सौ अड़सठ, प्रदेश में केंद्रीय वानिकी परिषद की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ पचास, अठारह सौ पंचानवे। तो ये आप देखेंगे ए ऑप्शन उन्नीस सौ अड़तालीस में। प्रदेश में भारतीय वन्य जीवन जीव परिषद की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ अठारह सौ बावन, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छः। तो ये आप देखेंगे उन्नीस सौ बावन। उत्तर प्रदेश का कितना भूभाग वनों के अंतर्गत आता है? और ये चवालीस हज़ार पाँच सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ये बाईस हज़ार पाँच सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर, ये आप देखेंगे चौवन हज़ार छः सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर या सत्रह हज़ार दो सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर। तो इसमें आप लोग याद रखिए डी ऑप्शन होगा सत्रह हज़ार दो सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर। फिर आप गोविंद वल्लभ पंत सागर कहाँ अवस्थित है? बुलंदशहर में, ललितपुर में, मिर्जापुर में या सोनभद्र में? तो याद रखिए आपका सोनभद्र में है। उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश राज्यों में संयुक्त राजघाट नदी घाटी परियोजना लागू की गई है। कैन नदी पर, सोन नदी पर, चंबल नदी पर, बेतवा नदी पर। तो इसमें याद रखिएगा आप लोग बेतवा नदी पर है। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? माता टीला, मेजा, रिहंद, रामगंगा। तो एक सौ तिहत्तर में आप सभी जानते हैं रामगंगा, एक बार और पहले बात कर चुके हैं। ओवरा तार विद्युत केंद्र इसकी स्थापना किस देश, किस देश के सहयोग से हुई? सोवियत रूस, जापान, जर्मनी, अमेरिका। तो याद रखिए सोवियत रूस, जैसे आप लोग सोवियत संघ भी कहते थे पहले। उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर क्या है? घाघरा नहर, कैन नहर, निचली गंगा नहर, शारदा नहर। तो ये आप देखेंगे एक सौ पचहत्तर में आपका डी ऑप्शन शारदा नहर होगा।
एक सौ पचहत्तर में डी। एक सौ छिहत्तर में आप देखेंगे कि गै, गैसो हाल की पायलट परियोजना प्रदेश के किस स्थान पर शुरू की गई है? आंवला में, बरेली में, गोरखपुर में, मुजफ्फरपुर में। एक सौ छिहत्तर में आंवला है। निम्नलिखित में किस स्थान पर उत्तर प्रदेश में एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना है? ओपरा, पनकी, नरोरा, हरदुआगंज। ये आप देखेंगे तो इसमें आप लोगों को देखने चाहिए एक सौ सतहत्तर में सी ऑप्शन होगा नरोहा, नरोरा, ठीक है। एक सौ अठहत्तर सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति के प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? मिर्जापुर, सोनभद्र, खीरी, बिजनौर। तो ये आप सभी जानते हैं कि आपका खीरी है। निम्नलिखित में निम्नलिखित जनजातियों में से किसने की जनसंख्या किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? वनरावत की, थारू की, सहारिया, थुरिया की। तो एक सौ उन्यासी थारू की है। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति बिजनौर जिले में निर्वासित करती है? ए बैगा, खरवार, माही गिर और थारू। तो एक सौ अस्सी में आप लोग क्या लगाओगे? सी महा माहीगिर गिर। निम्न में से कौन से त्यौहार को थारू लोग शोक पर्व के दशहरा, दीपावली, होली, नागपंचमी। तो इसे भी बात कर चुके हैं, इसमें दीपावली होगा। एक सौ इक्यासी में ए, एक सौ इक्यासी में बी। प्रदेश की किस जनजाति की उप जातियां कठोरा, डिगोरा और राणा है? बुक्सा, खरवार, माही माहीगीर, थारू। तो आप लोग देखेंगे इसमें थारू की। प्रदेश के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? तराई, पठारी, मैदानी, इनमें से कोई नहीं। तो एक सौ तिरासी में ए होगा, तराई होगा आपका। क्या होगा? तराई होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा एक सौ चौरासी बा प्रदेश के किस जिले में थारू जनजाति के लोगों को शिक्षित करने हेतु महाविद्यालय स्थापित किया गया है? इसमें आपका ये कह रहा है जौनपुर में, लखीमपुर में, पीलीभीत में या गोरखपुर में। तो याद रखिए ये आपका लखीमपुर में खोला गया है। एक सौ चौरासी में आपका बी ऑप्शन होगा। उत्तर प्रदेश में कितने रबड़ का कारखाना अवस्थित है? गाजियाबाद, कानपुर, लखनऊ, नोएडा। तो याद रखिए गाजियापुर में, गाजियाबाद में। उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग है, केंद्र प्रमुख केंद्र है बरेली, मुरादाबाद, सहारनपुर, मिर्जापुर। तो ये आप देखो मिलेंगे बरेली में। कहाँ? बरेली में। उत्तर प्रदेश में किंतिम अंग निर्माण निगम का कहाँ है? ये कानपुर में, मेरठ में या लखनऊ में या आगरा में? तो ये आप देखेंगे कानपुर में। ट्रांसफार्मर बनाने की का केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? झांसी में, कानपुर में, आगरा में, लखनऊ में। तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि झांसी में। उत्तर प्रदेश के किस नगर में पॉलिस्टर रेशे के कारखाने की स्थापना की गई है? बाराबंकी में, कन्नौज में, वाराणसी में, भदोही में। तो ये आपको देखने को मिलेगा कहाँ? बाराबंकी में। एक सौ नवासी में आपका ए है। क्वेश्चन है हमारे सामने एक सौ नब्बे बा। उत्तर प्रदेश में टेलीफोन इंडस्ट्री कहाँ स्थित है? नैनी, इलाहाबाद में, वाराणसी में, लखनऊ में, आगरा में। तो ये नैनी में है। कहाँ है? नैनी में है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने एक सौ इक्यानवे। पुरा पुरा वनस्पति बीरबल साहनी संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ है? आगरा में, कानपुर में, लखनऊ में, झांसी में। तो ये आपको लखनऊ में देखने को मिलेगा। कहाँ? लखनऊ में देखने को मिलेगा।
ए उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चिकन पर गोटे का काम व जरी के लिए प्रसिद्ध है? आगरा में आप देखेंगे, लखनऊ में, कानपुर में, इलाहाबाद में। तो ये आप देखेंगे कि आपका कहाँ है? लखनऊ में। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय कहाँ का शिलान्यास किसने किया था? Annie Besant, Lord Hardinge, Madan Mohan Malviya, Vibhuti Narayan. तो ये आप देखिए एक सौ तिरानवे में सी, मदन मोहन माल मोहन मालवीय एक सौ तिरानवे में सी होगा। क्वेश्चन हमारे सामने एक सौ चौरानवे, भारत वर्ष में किसी विश्वविद्यालय की स्थापना की गई? जबलपुर में, कानपुर में, कुमार कुमारगंज में, पंतनगर में। तो ये याद रखिए आप लोग पंतनगर में। उत्तर प्रदेश की प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय स्थित है आगरा में, झांसी में, इलाहाबाद में, गोरखपुर में। तो ये आपको देखने को मिलेगा इलाहाबाद में। प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया जा रहा है लखनऊ में, चित्रकूट में, कानपुर में, बांदा में। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा चित्रकूट में। सोनभद्र जनपद जनपद निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी कौन सी पाई जाती है? नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनना है। यूरेनियम, एंडा एंडालुसाइट और पायराइट और डोलोमाइट। तो इसमें आप लोगों को एक सौ संतानवे में बताना है सही क्या है। तो इसमें एंडासोलोमाइट और पायराइट और डोलोमाइट, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा एक सौ संतानवे में। क्वेश्चन हमारे सामने एक सौ अंठानवे, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं। ए तांबा, ग्रेफाइट, लाइम लाइम स्टोन और डोलोमाइट, रॉक फास्फेट, डोलोमाइट और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये आप देखेंगे आपका लाइम स्टोन और डोलोमाइट होगा, बी ऑप्शन होगा एक सौ अंठानवे में। एक सौ निन्यानवे में उत्तर प्रदेश में सोना किस क्षेत्र में प्राप्त होता है? गोमती घाघरा नदियों से, गोमती शारदा नदियों से, शारदा रामगंगा नदियों से या शारदा घाघरा नदियों से। तो ये आप देखेंगे शारदा रामगंगा नदियों से। उत्तर प्रदेश का देश में चूना पत्थर के भंडार में कौन सा स्थान है? पहला, तीसरा, चून, दूसरा, पांचवा। तो ये आप देखेंगे कि आपका तीसरा है, तीसरे नंबर पे है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में रॉक फॉस्फेट कहाँ पाया जाता है? बांदा, ललितपुर, हमीरपुर, झांसी। तो ये आप देखेंगे बांदापुर, बांदा में। नॉन प्लास्टिक फायर के लिए उत्तर प्रदेश में कहाँ पाया जाता है? मीर कहाँ? मिर्जापुर, इलाहाबाद, बनारस, जौनपुर। तो ये आप देखिए मिर्जापुर में। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? ललितपुर, मिर्जापुर, हमीरपुर, बांदा। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगी ललितपुर में। कहाँ? ललितपुर में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने एक सौ दो सौ चार, उत्तर प्रदेश की में हीरा किस देश में से निकाला जाता है? किस जिले से निकाला जाता है? बांदा, ललितपुर, जालौन, हमीरपुर। तो ये बांदा से। उत्तर प्रदेश में हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन द्वारा एल्यूमिनियम कारखाना कहाँ स्थापित किया गया? रेणुकूट, वाराणसी, ललितपुर, हमीरपुर। तो ये आप देखें रेणुकूट में, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, रेणुकूट। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने एक दो सौ छह, उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? एक, एक स्तरीय, द्विस्तरीय, त्रिस्तरीय, चतुर्स्तरीय। तो ये आप याद रखिए त्रिस्तरीय है।
कैसा है? त्रिस्तरीय है। प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, गृह मंत्री। तो राष्ट्रपति साहब क्या करते हैं? राष्ट्रपति साहब। प्रदेश में लोकसभा हेतु निर्वाचित सांसदों की संख्या कितनी है? नब्बे, अस्सी, पंचानवे, पचहत्तर। तो अस्सी याद रखिएगा। प्रदेश में विधानसभा के निर्वाचन हेतु कि, किसी प्रत्याशी की आयु कितनी होनी चाहिए कम से कम? पच्चीस, तीस, इक्कीस, पैंतीस। तो आप सभी जानते हैं पच्चीस साल होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? पच्चीस साल होनी चाहिए। और प्रदेश प्रदेश विधानसभा परिषद के कितने सदस्यों को राज्यपाल मनोनीत करता है? दस, आठ, दो, अठारह। तो दो सौ दस में क्या लगाओगे? एसी दो को, ठीक है, दो सौ दस में सी। प्रदेश प्रदेश विधान परिषद के कितने सदस्य स्नातक और शिक्षकों द्वारा चुने जाते हैं? पंद्रह, अठारह, बारह, सोलह। तो ये आप देखेंगे कि आपका कि आपका पंद्रह होगा, दो सौ ग्यारह में ए ऑप्शन है, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने दो सौ बारह। ये उत्तर प्रदेश में द्विसदनीय व्यवस्थापिका की जिनमें एक विधानसभा तो दूसरा सदन क्या कहलाता है? मंत्रिपरिषद, राज्यसभा, विधान मंडल, विधान परिषद। तो इसमें याद रखिए दो सौ बारह में डी होगा, विधान परिषद कहते हैं इसे। क्या कहते हैं? विधान परिषद, ठीक है। उत्तर प्रदेश उत्तर दक्षिण व पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं, झांसी में, कानपुर में, लखनऊ में, बनारसी में। तो ये झांसी में। निम्न में से किसका प्रयोग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया जा रहा है? ये आपको बता चुका हूं पहले भी, इलाहाबाद व हल्दिया के मध्य गंगा का, ठीक है। भारत में प्रथम हवाई उड़ान का प्रदर्शन किया गया था उन्नीस सौ ग्यारह में, उन्नीस सौ पंद्रह में, उन्नीस सौ सत्रह में, इक्कीस में। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि कब किया गया था, उन्नीस सौ ग्यारह में। निम्न में से किस नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक के रूप में एक तरह से आप देखिए कि रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है? गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा ए, गंगा का। प्रदेश में प्रदेश में भारतीय रेलवे का किस रेलवे किस जोन का सर्वाधिक विस्तार है? उत्तर रेलवे का, मध्य रेलवे का, पश्चिम रेलवे का, उत्तर पूर्वी रेलवे का। तो इसमें आप देखेंगे उत्तर रेलवे का, दो सौ सत्रह में ए। क्वेश्चन हमारे सामने दो सौ अठारह, उत्तर प्रदेश के वैज्ञानिक शोध कार्यों से संबंधित वस्तुओं का प्रदर्शन निम्नलिखित में से किस संस्थान में किया जाता है? राजकीय संग्रहालय लखनऊ, प्रांतीय इतिहास इंस्टीट्यूट लखनऊ, पंचाल इतिहास परिषद संग्रहालय बरेली, भारत भवन, भारत कला भवन वाराणसी। तो अठारह में आप देखेंगे प्रांतीय इतिहास इंस्टीट्यूट लखनऊ में, बी ऑप्शन सही है दो सौ अठारह में। दो सौ उन्नीस, ये आप देखें उत्तर प्रदेश में पुरातत्व विभाग की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ चौवन में। तो इसमें याद रखिए आपका उन्नीस सौ इक्यावन में।
उत्तर प्रदेश में भारत भातखंडे हिंदुस्तान संगीत महाविद्यालय किस नगर में है? लखनऊ में, कानपुर में, या फिर आप देखें आपका, या फिर इस इलाहाबाद में या बनारसी में। तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। 220 में क्या लगाओगे? ए ऑप्शन लखनऊ में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 21, उत्तर प्रदेश के सबसे अधिक और सबसे कम क्षेत्रफल जनपद क्रमशः हैं सोनभद्र, संत रविदास नगर, खीरी, संत रविदास नगर, लखनऊ, बागपत, कानपुर देहात और ललितपुर। तो इसमें याद रखिए आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, खीरी और संत रविदास नगर, ठीक है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में मंडलों और जनपदों की संख्या कितनी है? ये आप लोगों को सत्रह सत्तर अठारह पचहत्तर, ये आप देखेंगे अठारह सत्तर सत्रह इकहत्तर, तो इसमें आप लोग याद रखिएगा आपका बी ऑप्शन अठारह पचहत्तर है। अठारह जिले हैं और आपके अठारह आपके संभाग हैं, एक तरह से मंडल हैं, और पचहत्तर आपके जिले हैं, ठीक है। उत्तर प्रदेश का सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, संत कबीर नगर, कानपुर। तो इसमें आप लोग याद रखिएगा कानपुर होगा। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल जनसंख्या निवास करती है ये उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस, ये तो आप लोग रटा होना चाहिए 2011 की हिसाब से। 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तर प्रदेश में पुरुषों की जनसंख्या कितनी है? तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कितना है, ये दस करोड़ चवालीस लाख अस्सी हजार पाँच सौ दस, ठीक है। वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तर प्रदेश में स्त्रियों की संख्या कितनी है? ये आप देखेंगे नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हजार आठ सौ इकतीस। ये आप लोग याद रख लीजिए। मुझे लगता है कि आप लोग जब परीक्षा की तैयारी करते हैं तो इस तरह की तैयारी होनी चाहिए कि ऑप्शन की जरूरत ही ना पड़े। 2011 की जनगणना के आधार पर प्रदेश में साक्षरता, साक्षर पुरुषों की, पुरुषों का, साक्षर पुरुषों का प्रतिशत कितना है? पंचानवे दशमलव तिहत्तर, सड़सठ दशमलव सात, सत्तर दशमलव तिहत्तर, सतहत्तर दशमलव तीन। तो इसमें सत्ताईस में क्या लगाओगे? तो याद रखिए इसमें डी होगा सतहत्तर दशमलव तीन। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आधार पर प्रदेश में साक्षर महिलाओं की का प्रतिशत कितना है? ये आप देखेंगे आपका संतावन दशमलव दो परसेंट। ये उत्तर प्रदेश में सबसे कम क्षेत्रफल किस जिले का है? गाजियाबाद, रामपुर, लखनऊ, संत रविदास नगर। तो संत रविदास नगर डी ऑप्शन सही है। 2011 की जनगणना के अनुसार के आधार पर उत्तर प्रदेश में प्रति 1000 पुरुषों में स्त्रियों की संख्या क्या है? 835, 965, 912, 922। तो आप सभी जानते हैं कि इसमें 912 है लिंग अनुपात। प्रदेश के आगरा जिले में बटेश्वर नाथ के प्रसिद्ध मंदिर लग, लगने वाला पशुओं का मेला किस मेले का नाम से जानते हैं आप लोग? तो इसमें आप लोग जानते हैं बटेश्वर मेला के नाम से।
उत्तर प्रदेश में नक कटिया मेला कहाँ पर होता है? लखनऊ, इला, बनारसी, इलाहाबाद, सहारनपुर, बताइए। तो इसमें याद रखिए आपका बनारसी होगा। ठीक है। प्रदेश में अर्धकुंभ का आयोजन कितने वर्ष पश्चात लगता है? छह साल बाद। और पूरा आप देखते हैं कि बारह तो आधा छः, तैंतीस में आपका ये होगा। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर घाटों व मंदिरों की नगरी के नाम से जाना जाता है? घाटों और मंदिर किसके? ये आप देखेंगे वाराणसी, आगरा, इलाहाबाद, गोरखपुर। तो पैंतीस चौंतीस में आप लोग क्या लगाओगे? ए बनारस को जानते हैं, बनारस को। उत्तर प्रदेश की निम्न नदियों में से किसमें उद्गम हिमालय से नहीं है? गोमती, रामगंगा, बेतवा, शारदा। दो सौ पैंतीस की बात हो रही है, तो इसमें गोमती नहीं है और बेतवा नहीं है, रामगंगा शारदा का है। ठीक है, तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे पैंतीस में। क्वेश्चन है छत्तीस, लाल मिट्टियां पाई जाती हैं, कहाँ पाई जाती हैं ये? ये पाई जाती हैं आपकी मिर्जापुर झांसी में। उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? ये आप देखेंगे आपकी कंकरीली पथरीली पाई जाती है। अगला है आपका उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की मिट्टी को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो ये आप देखेंगे कितने में बांटा गया है, अड़तीस में ए, दो में। उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? तो ये आप देखेंगे लाल काली मिश्रित, डी ऑप्शन सही है उनतालीस में। कौप मिट्टी उत्तर प्रदेश में अधिकतर कहाँ पाई जाती है? कौप मिट्टी, ये आप देखेंगे आपका बी, कहाँ? सिंधु गंगा के मैदान में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने इकतालीस, दो सौ इकतालीस, राकर मिट्टी उत्तर प्रदेश में कहाँ पाई जाती है? डी पर्वतीय व पठारी ढालों पर। उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो आप सभी जानते होंगे इसे, तो क्या है? सारस है। अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण प्रकाशित होती है, कहाँ से होती है? ए गोरखपुर से होती है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? गलत है। वृंदावन मंदिर मथुरा, जेके मंदिर लखनऊ, विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, देवी पाटन मंदिर तुलसी फोर, ये भी देख चुके हैं आप, देखेंगे पीछे क्वेश्चंस, तो इसमें बी ऑप्शन होगा। ठीक है। ठुमरी गायिका गिरिजा देवी संबंधित है, किस घराने से संबंधित है? ए बनारस घराने से संबंधित इनका संबंध। सैंतालीस छियालीस, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? तो आप सभी जानते हैं कि सिकंदर लोदी ने। किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? जौनपुर को। ग्रेनाइट पट्टियां व स्लेट बनाए जाते हैं, ये कहाँ बनाए जाते हैं? तो ये आप सभी याद रखिएगा आपका चुनार में। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? एटा में। कहाँ? एटा में। अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई?
खड़ी बोली। क्या? खड़ी बोली। तो ये थे कुछ आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चंस क्या उत्तर प्रदेश के संदर्भ में। और एक क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क अवस्थित है, तो ये सभी आपको मालूम होना चाहिए लखनऊ में। इस तरह से आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो आपके सभी उत्तर प्रदेश के एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे, इन्हें एक एक करके देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है, पढ़ लीजिएगा थोड़ा रिवीजन के पॉइंट व्यू से। चलिए कुछ आपके सुझाव हों, सवाल हों तो आप लोग बताइएगा, उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे और बात करती रहना चाहिए हमें, समझ रहे हैं आप लोग, ठीक है।